Guys, welcome back to our channel. आज की इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे ChatGPT का लाइव डेमो। ChatGPT क्या है, ChatGPT को आप अपने डे टू डे लाइफ में कैसे यूज़ कर सकते हैं, ChatGPT को यूज़ करके आपकी डेली लाइफ कैसे ईजी बन सकती है। गाइस, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब our channel आगे की वीडियोज़ के लिए। तो बात करते हैं ChatGPT क्या है। ChatGPT artificial intelligence based एक चैटबॉट है जो OpenAI company ने नवंबर 2022 में लॉन्च किया था। जैसा मैंने बताया, ये chat text based artificial intelligent chatbot है। इससे आप कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं, इससे आप अपना कोई कंटेंट क्रिएट करवा सकते हैं, जैसे अगर आपको बैंक में एप्लीकेशन देनी है या आप सॉफ्टवेयर में यूज़ कर सकते हैं फॉर राइटिंग द कोड और क्रिएटिंग एनी वेबसाइट्स पेजेस। एंड अगर स्टूडेंट्स इसको यूज़ करना चाहें तो वो अपने day to day learning and homework purpose के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो चलो गाइस, देखते हैं ChatGPT का live demo. ChatGPT login करने के लिए आप अपने ब्राउज़र में मोबाइल या लैपटॉप कहीं भी chat dot OpenAI dot com type करिए एंड ये आपको लॉगिन पेज पे ले जाएगा। लॉगिन पे आपको साइन अप एंड लॉगिन का ऑप्शन मिलेगा। अगर आपका अकाउंट ऑलरेडी क्रिएटेड नहीं है तो आप साइन अप करिए, अदरवाइज आप अपनी लॉगिन डिटेल प्रोवाइड करके लॉगिन कर सकते हैं। साइन अप करने के लिए आपको ईमेल एड्रेस या फ़ोन नंबर से आप अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं।
तो गाइस, लॉगिन के बाद हम ChatGPT के होम पेज पे आ जाते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं एग्जाम्पल्स। एग्जाम्पल्स में आपको मिलेगा कि आप किस फॉर्मेट में आपको क्वेश्चन पूछना है, ChatGPT की क्या कैपेबिलिटीज़ हैं, इसकी लिमिटेशंस क्या है। तो स्टार्ट करते हैं ChatGPT के साथ इंटरेक्शन। पहला क्वेश्चन पूछते हैं, हु आर यू। तो ChatGPT जैसा मैंने आपको बताया ArtificialIntelligence बेस्ड एक चैटबॉट है जो आपको किसी भी फील्ड में, किसी भी डोमेन में आप इससे क्वेश्चन पूछ सक, पूछ सकते हैं, या आपको आंसर करेगी एंड आपको रिस्पॉन्स जनरेट करके देगी। तो स्टार्ट करते हैं कंटेंट क्रिएशन में। पहला क्वेश्चन मैं पूछ रही हूँ, write a speech on principal retirement function. तो जैसे ही आपके लिए कंटेंट जनरेट कर रही है, काफ़ी बार आप किसी भी फंक्शन में, किसी रिटायरमेंट फंक्शन में, स्कूल फंक्शन में इनवाइट हो, इनवाइटेड होते हो स्पीच देने के लिए, तो आप ChatGPT की मदद से अपना स्पीच प्रिपेयर कर सकते हो। अगर आपने ऑलरेडी स्पीच लिख रखी है तो आप इससे रीचेक कर सकते हैं, आप रीवर्ड करवा सकते हैं ताकि आपको काफ़ी फॉर्मल लैंग्वेज में आपका स्पीच प्रिपेयर करवा दें। ChatGPT से आप मल्टीपल रिस्पॉन्सेज जनरेट करवा सकते हो। अगर आपको पहला रिस्पॉन्स पसंद नहीं आया है, आपके आ, आपके लिए अप्रोप्रिएट नहीं है, आप दूसरा कंटेंट चाहते हैं, तो ये आपको मल्टीपल रिस्पॉन्सेज सेम टॉपिक पे जनरेट करके देंगी। आप हिस्ट्री में जा कर के प्रीवियसली चेक कर सकते हैं। जैसे अभी हमने दो रिस्पॉन्स जनरेट करवाए हैं, आप दोनों रिस्पॉन्स को कंपेयर कर सकते हैं एंड आपको जो बेस्ट लगे वो आप यूज़ कर सकते हैं। तो गाइस, नेक्स्ट हम चेक करते हैं, जैसे काफ़ी बार हमें अप्लीकेशन लिखने की ज़रूरत पड़ती है। आपको अगर कोई बैंक में अप्लीकेशन देनी है या फिर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट में अप्लीकेशन देनी है, तो देखते हैं कि ChatGPT क्या हमारी एप्लीकेशन लिखने में मदद कर सकती है। तो हम लेते हैं example, write an application to SBI bank manager to transfer my account from Jaipur to Hanumangarh. हम अपने एरिया का ही एग्जाम्पल ले लेते हैं।
तो देखते हैं कि ChatGPT हमारे लिए क्या रिस्पॉन्स जनरेट करती है। तो आप देख सकते हो इसने प्रॉपर सब्जेक्ट लिखा है, like request to transfer of saving account dear and bank manager के लिए। आप अपनी कस्टमाइजेशन uh, कर सकते हैं, आपकी बैंक डिटेल्स, आपको कौन सी ब्रांच से कौन सी ब्रांच में ट्रांसफ़र करना है, एंड बट ऑब्वियस आपको प्रोवाइड करनी पड़ेंगी अपनी details like account details, account holder name, current branch. आप अपनी कस्टम फील्ड्स फिल करिए और आई थिंक इसने काफ़ी फॉर्मल रिस्पॉन्स आपके लिए जनरेट करके दिया, आप एज सच यूज़ कर सकते हो। तो गाइज़ आपको हार्डली एक मिनट लगा होगा इस रिस्पॉन्स को जनरेट करने में एंड आप एज सच इस एप्लीकेशन को यूज़ करिए। सो ये काफ़ी हेल्पफुल है। नेक्स्ट गाइज़, जैसा मैंने आपको बताया था कि ChatGPT स्टूडेंट्स पढ़ाई के लिए यूज़ कर सकते हैं, तो एक एग्जांपल हम पढ़ाई का लेके देखते हैं कि एक्सप्लेन मी पाइथागोरस थ्योरम। तो जो स्टूडेंट्स जो हैं, जैसे आपको कोई भी टॉपिक समझ में नहीं आ रहा है या आपको किसी भी चीज़ के लिए कंटेंट चाहिए या कोई एक्सप्लेनेशन चाहिए, तो आप ऐसा ChatGPT से पूछिए एंड ChatGPT आपको प्रॉपर डिटेल्स में आंसर प्रोवाइड करेगी। तो जैसे इसने बता दिया है पाइथागोरस थ्योरम क्या है एंड पाइथागोरस थ्योरम कैसे के लाइक कैसे हम लोग कैलकुलेशन यूज़ करते हैं, क्या फॉर्मूला रहता है पाइथागोरस का। तो जैसे इक्वेशन में इसने बता दिया है A square plus B square equals to C square. And आप इससे कोई भी मैथ, साइंस, किसी भी सब्जेक्ट का आप टॉपिक पूछ सकते हैं, कोई भी टेस्ट जनरेट करवा सकते हैं अगर आपको प्रैक्टिस टेस्ट चाहिए। एंड काफ़ी अच्छे तरीके से इसको एजुकेशन में यूज़ किया जा सकता है। टीचर्स अपना पेपर बनाने के लिए यूज़ कर सकते हैं। किसी भी चीज़ को क्विकली अगर आपको क्लास में चेक करना है तो आप ChatGPT की मदद से चेक कर सकते हैं। जैसे अभी हमने एग्जाम्पल पूछा है पाइथागोरस थ्योरम का, तो ये आपके लिए एग्जाम्पल जनरेट करके दे देगी। एंड आप इससे काफ़ी बार काफ़ी सारे, जैसे इसने एग्जांपल ले लिया है कि लेंथ थ्री यूनिट है, फोर यूनिट्स हैं, तो आप कैसे कैलकुलेट करेंगे। तो आप इसी के साथ काफ़ी इंटरेक्ट कर सकते हो। आपकी हिस्ट्री याद रखती है, आप राइट साइड में आपके सारे पुराने एग्जाम्पल्स जो आपने यूज़ की हैं वो देख सकते हैं। एंड uh, अब जैसे ही आपको लगता है कि you got the information, तो आप इसका स्टॉप जनरेट भी करवा सकते हैं रिस्पॉन्स। तो गाइस काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रहा है ChatGPT के साथ इंटरेक्ट करके। आपको सारी डिटेल्स मिल जाएंगी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, लाइक ChatGPT का यूआरएल क्या है, ये एग्जांपल्स जो हमने यूज़ किए हैं। आ, कुछ और एग्जांपल्स देखते हैं डिफरेंट डिफरेंट इंडस्ट्री से। तो मेडिकल से इसका क्वेश्चन पूछते हैं, like what are the symptoms of vitamin D deficiency. तो गाइस जैसे काफ़ी बार हमें अगर रिपोर्ट्स रिपोर्ट्स आती है हमारी डॉक्टर के पास में और हमने देखना होता है कि पर्टिकुलर टेस्ट किस चीज़ का है, इस टेस्ट के क्या इम्पैक्ट हो सकते हैं, अगर कोई रिपोर्ट में पॉजिटिव हायर और लोअर वैल्यूज़ आई हैं तो इनका क्या मतलब है, हम घर पे कैसे इनको ठीक कर सकते हैं। तो इस टाइप की अगर बेसिक इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए, बट ऑब्वियस अगर आप कोई मेडिकल इमरजेंसी में है तो डॉक्टर से ही कंसल्ट करिए, बट डेली यूजेस के लिए और आपको कोई इन्फॉर्मेशन जनरेट करनी है तो आप ChatGPT की हेल्प से एक बेसिक डिस्क्रिप्शन ले सकते हैं। एंड काफ़ी हेल्पफुल है कि आपको ये डायरेक्ट रिस्पॉन्स जनरेट करके दे रही है। You don't have to visit multiple links की अच्छा कौन से लिंक में आपको करेक्ट इन्फॉर्मेशन मिलेगी।
तो गाइस नेक्स्ट हम देखते हैं कि कैसे ChatGPT हमारे लिए सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में यूज़फुल हो सकती है। तो एक एग्जांपल लेते हैं, like create a login page using Bootstrap. अगर आप सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं या फिर अभी कोडिंग वगैरह सीख रहे हैं, इंजीनियरिंग कर रहे हैं, तो आप ChatGPT का पूरा तरह यूज़ कर सकते हैं। सॉफ्टवेयर में इसका काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स जा रहा है। एंड अगर आप एक कोडिंग कर रहे हैं तो आपके लिए क्विकली कोड जनरेट आपको करके दे देगी। You don't have to write the full code, आप पूरा का पूरा कोड यहाँ से ले सकते हैं एंड आपके लिए बेसिक ये आपको दे देगी, आप अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइज़ कर सकते हैं। तो जैसे अभी हमने एग्जांपल पूछा था लॉगिन पेज का, तो ये हमारा बूटस्ट्रैपर की हेल्प से हमारे लिए पूरा पेज जनरेट करके दे देगी। तो अगर आपको कोई वेबसाइट डिज़ाइन करनी है या आपको कोई ऐप बनानी है तो आप ChatGPT से पूरा का पूरा मदद ले सकते हैं। तो गाइस हमने काफ़ी सारे इंडस्ट्रीज़ के क्वेश्चन इससे पूछ ली हैं, काफ़ी डोमेन के क्वेश्चंस हमने देखे, आज के रिस्पॉन्सेज देखे। आई होप आपको ChatGPT काफ़ी पसंद आया होगा। आप अपना ट्राई करिए, कमेंट सेक्शन में हमें बताइए कि आपको ChatGPT कैसा लगा, आपने कौन से फील्ड में यूज़ किया है। एंड आपको अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब करिए। Thank you so much, मिलते हैं आगे की वीडियो में।